कार्तिक_मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सुहागिन महिलाएं पति की लंबी आयु, सौभाग्य, सुखी वैवाहिक जीवन के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। इस व्रत को करवा चौथ के नाम से जानते हैं। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखकर भगवान शिव, माता पार्वती और चंद्रदेव की पूजा अर्चना करती हैं। हिसार में भी करवा चौथ बड़े ही श्रद्धा और विश्वास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर करवा चौथ की कहानी सुनने और सुनाने की भी परंपरा है।
मैं महामूर्ख हूँ, मैं अनज्ञान हूँ, मैं बेईमान हूँ। ये कटोरा तो मने भर के दरिया था, मेरा दिल बेईमान था। नहीं बोलिया कोई बात नहीं बुढ़िया, कड़ाया भरिया पड़ा है हलवा का, और तू जितना सना बांधना हो जितना बांध, और खाना हो जितना खा ले, और जितना बाकी है अपना खाए, तेरा जिंदगी ताई समड़े कोनी। हे गणेश काटो कलेश, घर में रहियो हमेश, मिंडका मिंडकी टूटिया सबने टूटिए, सुन गिंदे ना रुकारे बरदे ना, जय गणेश काटो कलेश, घर में रहियो हमेश, जय भगवान।
वैसे तो करवा चौथ का व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति के स्वस्थ जीवन, दीर्घ आयु के लिए रखती हैं, लेकिन कुछ पुरुष भी अपनी पत्नी के लिए यह व्रत रखते हैं। हिसार के हाउसिंग बोर्ड निवासी विशाल का यह पहला व्रत है। वह कहते हैं,
आज करवा चौथ सर पावन पर्व है, इसमें <clears throat> लेडीज़ निर्जला रखती हैं सर, अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। सर आज मैं भी वैसे व्रत हूँ सर, मैंने भी सुबह एक गिलास ही पानी पिया था। आज मैं भी निर्जला रह रहा हूँ अपनी वाइफ के लिए, पहला करवा चौथ है मेरा, और आगे भी कोशिश करेंगे कि सर ऐसे ही व्रत रखते रहें और अपनी पत्नी के लिए लंबी उम्र की कामना करें।
करवा चौथ व्रत इतना सहज नहीं है। महिलाएं पूरा दिन निर्जला रहकर शाम ढलने के बाद चंद्रदेव को जल अर्पित करने के बाद स्वयं जल ग्रहण करती हैं।
हाँ जी, आज का दिन <clears throat> भारतीय महिलाओं के लिए बहुत खास है, क्योंकि भारत की महिलाएं अपने धर्म के अनुसार अपने पति की लंबी आयु के लिए ये व्रत रखती हैं और बहुत सारी औरतें निर्जल व्रत रखती हैं ये, और रात को जब चांद निकलता है उसके निकलने के बाद ये भोजन ग्रहण करती हैं। तो मैं नारियों को, सभी भारत की नारियों का आभारी हूँ कि ये अपने पति के लिए इतनी मेहनत और परिश्रम करती हैं और लंबी आयु की कामना करती हैं।
सभी औरतों को, सुहागिन औरतों को करवा चौथ की बहुत बहुत बधाई हो।
नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं the nation times. भारतीय संस्कृति में तीज और त्योहारों की अपनी एक अलग पहचान है और भारतीय संस्कृति जानी भी इसी से जाती है, क्योंकि यहाँ के तीज त्योहार चाहे हम भारत में रहें चाहे देश के किसी भी कोने में क्यों ना रहें, अपनी परंपराओं को हम भूलते नहीं हैं। इस वक्त हम, अ, हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में हैं, जो विद्युत नगर के साथ में है, और यहाँ पर तमाम महिलाएं हैं जिन्होंने बड़े ही विधि विधान से करवा चौथ का न केवल व्रत रखा है बल्कि वो पूजा पाठ भी कर रही हैं, आराधना कर रही हैं। इनसे जानेंगे कि आखिर इसकी विधा क्या है, किस तरीके से जो है, अ, इसकी मान्यताएं हैं। इन तमाम पहलुओं पर अलग-अलग मान्यताएं किस तरह की हैं, बातचीत करने की कोशिश करेंगे, जानेंगे और पूछेंगे कि भाई किस तरीके से इन्होंने व्रत रखा है। सबसे पहले आपसे ही बात करना चाहेंगे, आ, क्या इसकी परंपरा है और किस तरीके से रखा जाता है?
परंपरा ये है कि हमारे बूढ़े बुजुर्ग जो थे वो ये व्रत रखते चले आ रहे हैं, उन्हीं से हम लोगों ने भी सीखा व्रत रहने के लिए।
हम्म।
हम लोगों को क्या पता था, तो उनको ही देखते हुए हम लोग भी इसी प्रथा पे चल रहे हैं।
जी। हम्म।
पति की लंबी उम्र के लिए ये व्रत रखा जाता है और ये और जितनी भी औरतें हैं ये निर्जल व्रत रह के फिर रात में चांद देख के ही अपना व्रत तोड़ती हैं।
हम्म। जी। आ, मतलब कुछ भी नहीं खाते पीते हैं इसमें, पानी नहीं पीते हैं?
हाँ नहीं हम नहीं, पानी भी नहीं पिया हम लोगों ने।
आप लोगों ने नहीं पिया? वैसे तो पीते हैं मेरे ख्याल से।
हाँ हाँ शायद यहाँ पीते हैं।
<laughs> हाँ।
नहीं, सबका अलग-अलग है, कोई पीता है, कोई नहीं पीता।
जी।
अब ज़रूरी नहीं कि सभी पीते हैं, वो अपने-अपने अ, मतलब रिवाज हैं, भई किसी का अलग है, किसी का अलग है, वो ऐसे ही रखते हैं।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
जैसे बहुत सारी सुबह सरगी खाती हैं अ, बहुत सारे ऐसे होते हैं कि रात में भी मतलब पानी बंद कर देते हैं, वो अगले दिन ही पीते हैं या फिर चाँद को देख के पीते हैं, ऐसे है।
हम्म। जी। हाँ। बिल्कुल, परंपराएं कह सकते हैं अलग-अलग हो सकती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो है अर्थ जो है एक ही है, यानी पति की लंबी उम्र की कामना कहीं ना कहीं इसमें छुपी हुई है। जी, आप क्या कहना चाहेंगे?
ये कहूँ
नहीं, फिर भी आप कुछ बोले आज आप।
आगे जाओ जाओ ना ना।
नहीं बोलेंगी। जी।
ये हम तो कौन बोल सकते।
हाँ जी, आज जैसे भारतीय संस्कृति के अनुसार इस व्रत को आगे रखते हैं, हम भी रखे हैं, हमारे पूर्वजों ने भी रखा है इन्हें। और जैसा भी है, चाहे जैसे किसी भी तरह मनाया जाता है, परंतु ये मनाया तो पति की उम्र के लिए ही जाता है।
देख।
हाँ।
इसीलिए हम चाहे कैसे भी रखें, चाहे निर्जला रखें, लेकिन ज़्यादातर लोग औरतें हैं इसको निर्जला व्रत रखती हैं, सुबह सरगी लेती हैं। इसी विधान है और इसी तरह से हम अपने पति की लंबी आयु के लिए पूरा दिन उपवास रखते हैं और सुबह रात को जब चांद निकलता है उसको देख के अपना व्रत तो तोड़ तोड़ते हैं।
बहुत अच्छी बात है और यही हम जानना भी चाह रहे थे। आपसे भी जानना चाहेंगे। देखो, न, नई नवेली दुल्हनें जो हैं उनसे भी पता होना चाहिए कि आज की जो नई पीढ़ी है वो किस तरीके से व्रत रख, कैसा आज महसूस कर रही हैं आप?
अच्छा।
अच्छा।
हाँ मैंने तो फर्स्ट टाइम रखा है व्रत।
हम्म, तो हाँ, वही इसीलिए हम जानना चाह रहे हैं। तो कई चीज़ें आपको बताई गई होंगी, वो बताएं कैसे?
बस यही पता है कि चांद को देख के व्रत तोड़ते हैं, पानी पी पति पानी पिलाता है।
हाँ।
हाँ, बिना पानी के व्रत रखते हैं।